नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपनी चैनल हेल्थ टिपसिन हिंदी में दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगी जड़ी बूटियों से होने वाले स्वास्थ है लाबों के बारे में दोस्तो पोधे का कोई भी हिस्सा जैसे कि फल, बीच, श्टेम, छाल, फूल, पत्ती, इस्टिगीमा या जड़, हर्विया जड़ी बूटि कहलाता है हर्व अपनी सुगन, स्वाद, ओश्द्यगून या अन्य ऐसेट के लिए मुल्यवान है दुनिया के लगबग हर हिस्से और कई अलग-लग संसकर्थियों में प्राचीन काल से ही इन जड़ी बूटियों का भोजन और ओश्दियों में परियोग किया जा रहा है जड़ी बूटियों का इस्तमाल आम तोर पर ख़दे पतारतों में, दवाईयों में, कीट नियंतरन के लिए और अध्यात्मिक उदेशों के लिए भी किया जाता है साथी जड़ी बूटियों के साथ उपचार बहुती सुरक्षित माना जाता है क्योंकि जड़ी बूटियों के ना के बराबर दुष पर भाव होते है लगबग सभी जड़ी बूटियों के स्वास्ते लाब है और आप इन जड़ी बूटियों को डॉक्टर की सलहा के बाद अपने उपयोग में ला सकते है दोस्तों वैसे तो जड़ी बूटियों के अंगिनत स्वास्ते लाब है पर आज हम आपको उनके कुछ विशेश फायदों के बारे में बताते हैं जड़ी बूटिया कहीं आवशकते लो एंटी ओक्सिडेंट्स फायटो इस्टेरोल विटामिन और अन्य पोशक पदार्तों में स्मरिध होती है जो शरीर को विशाक्त पदार्तों और किटानों से लड़ने में मदद करती है और हमारी परती रख्शा पदार्नाली को बढ़ा कुछ जड़ी बूटिया आपके शरीर में सुजन को कम करने में मदद करती है यही कारण है कि जड़ी बूटिया सुजन संबंदि स्वास्टे समस्याओ जैसे की ओस्टियो और्थराइटिस गठिया और आत के सुजन के लिए प्राकर्तिक उपचार के रूप में काम करती है कुछ जड़ी बूटिया अगनाशे पर सकारात्मक परभाव डालती है जिससे बलड शुगर का इस्तर संतुलित रहता है। नमबर चार अलजाइमर रोग के लिए कई जड़ी बूटियों में एंटी ऑक्सिडेंट एंटी एमलाइड और एंटी इंफलेमेंटरी गुन होते हैं ये अलजाइमर रोग को परभावी धंग से रोखती है यूरोप में जिनका गो जड़ी बूटि का उपयोग अलजाइम पर उपयोग किया जाता रहा है वास्तव में जड़ी बूटियां केमो थेरिपी के बाद के परभावों को शांत करने में भी मदद करती है जड़ी बूटि रख्त को शुद करती है और सेल म्यूटेशन को रोकती है जो आमतोर पर कैंसर का विकास करते हैं नमबर च्छे तवचा को उजवल और स्वस्थ बनाते हैं यदि आप तुलसी नीम पुदीना के पत्ते और एक चुटकी हल्दी पाउडर मिला कर उपयोग करते हैं तो आपके चेहरे से किसी भी परकार के काले दाग धब्बे मिठ जाएंगे कैमोमाईल ओईल शती गरस्त तवचा के उतक को ठीक करने में मदद करता है टीट्री ओईल विशेस रूप से ओईली स्कीन के लिए फेश वोस और क्रीम में इस्तमाल किया जाता है क्योंकि इस में तेल इस्तराव को नियंत्रित करने की शमता होती है अलोविरा का वियापक रूप से उप्योग तवचा उतपादों में क नम्बर 7 हेर ग्रोथ के लिए तवच्छा की देखबाल की तरह बालो की देखबाल की तरहर भी हरपल जड़ी बूतियों के मात धह्म से की जाती है। कई ऐसी जड़ी बूटिया जैसे कि ब्रामी, होर्स टेल, जिनसेंग, गेंदे के फूल का रस बालों के विकास में मदद करते हैं एलोविरा का रस या तेल बालों की कोशिकाओं को पुनर जीवित करता है और सिर को ठंडा करता है मेथी भी बालों की जड़ों में रक्त परिसंचरन बढ़ाती है हर्बल टूथ पेश्ट अब बाजार में व्यापक रूप से उपलब्ध हैं जो बिना किसी दुश परभावों के आपके दातों और मसूडों को स्वस्त रखते हैं कई ऐसी जड़ी बूटिया हैं जो सीधे दात और मसूडों पर इस्तमाल होती हैं उधारन के लिए दातों और मसूडों पर सेज के पत्ते रखनने से दात तुरंट साफ हो जाते हैं यदि आपकी सांस से बदबू आती है तो ताजा अजमोट या टकसाल चाय का माउट वोश के रूप में उप्योग करने से आसानी से इसे समाप्त किया जा सकता है दातों के लिए लोंग का तेल भी बहुत ही अच्छा होता है सेज, नीम, सौफ, अजमोट, अलोविरा और टकसाल जैसी जड़ी बूटियां हरबल टूथ पेस्ट, माउट वोस, आधी के निर्मान में व्यापक रूप से इस्तमाल होती है तो दोस्तों ये थे जड़ी बूटियों से होने वाले स्वास थलाब आपको कैसे लगे हमें कमेंट कर जरूर बताएं हम आप तक ऐसी ही नई और बहतरी जानकार्या पहुचा सकें इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक वर शेयर करना ना भूले अगर आपके पास कोई खास जानकारी है या आप हम से किसी खास विशेय पर जानकारी चाहते हैं तो आप उसके लिए भी हमें कमेंट कर सकते हैं धन्यवाद